जी अगेन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, हमारा जो आज का लेक्चर है वो है cross validation के ऊपर। cross validation एक ऐसी टेक्निक है जिसके थ्रू आप चेक करते हैं कि आपके मॉडल की परफॉर्मेंस कैसी है और मॉडल अच्छा काम कर रहा है या नहीं कर रहा। और ये एक ऐसी टेक्निक है जो मशीन लर्निंग के अंदर तकरीबन हर एक मशीन लर्निंग इंजीनियर जो है वो यूज़ करता है और इसकी डिफरेंट टाइप्स हैं। आज हम cross validation के बारे में पढ़ेंगे और इसका फ़ायदा ये है कि आपका मॉडल तो आपने ट्रेन कर लिया, अब उससे आगे क्या, ट्रेन करने के बाद भी जहान और होते हैं, वो कौन कौन से जहान हैं उनको आज हम देखेंगे। और एक cross validation की टेक्निक हमने चेक की है खुद, आपको भी पता है, उसका नाम भी आपको पता है। मैं सिर्फ जब टाइप्स पढ़ा रहा हूँ तो आपको ज़रा ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, लेकिन उसके अलावा भी कुछ टेक्निक्स हैं जो आपको इंशाल्लाह आज समझ आ जाएंगी। cross validation हम करते इस वजह से हैं कि हम जब अपने मॉडल को ट्रेन करें ना, उसके अंदर से कुछ हिस्सा टेस्टिंग और वैलिडेशन के लिए रख लें। मतलब अगर मेरे पास सौ रोज हैं डेटा की, मैं उसको डिवाइड कर लूं डिफरेंट हिस्सों में और फिर उससे उसकी cross validation स्टार्ट करूं कि मेरा डेटा किस तरीके से काम करता है। <clears throat> अब यहां पे अगर मैं लिखूं cross validation, तो बेसिकली इसका मकसद ये होता है cross validation का, ये टेक्निक है चेक करने के लिए how well the model is trained, कितना जबरदस्त तरीके से आपका मॉडल ट्रेन हो चुका है। ठीक है, करते कैसे हैं हम, डेटा को डिवाइड करते हैं। मतलब ये हमारा डेटा सारा, ये एक्स हो गया, ये हो गया वाई। अगर मैं इसी डेटा को दो हिस्सों में तकसीम कर दूं, एक ट्रेनिंग के लिए और दूसरा टेस्टिंग के लिए, तो ये भी हमारे पास एक cross validation की टेक्निक है। यानी कि हम क्रॉस वेरीफाई कर रहे हैं कि जिस पे हमने मॉडल ट्रेन किया है, आया कि वो मॉडल बेस्ट परफॉर्म कर रहा है या नहीं कर रहा। ठीक है, ट्रेनिंग करके टेस्टिंग हम करते हैं उसकी और उस डेटा को चेक करते हैं। आपको पता है ट्रेन test split में जो हमने काम किया था, हमने ट्रेन किया मॉडल को, मॉडल को ट्रेन करने के बाद जिसके जवाबात हमारे पास थे उसको हमने टेस्ट किया, जैसे बच्चों के स्कूल के टेस्ट की मैंने आपको एग्जांपल दी थी। ठीक है, तो cross validation क्या हुई? cross validation यही चीज है कि आप डेटा को डिफरेंट हिस्सों में तकसीम कर लेते हैं। ठीक है, एक लफ्ज आता है k-fold cross validation, k-fold cross validation, this is a type of cross validation. इसका मतलब यह है कि के नंबर ऑफ हिस्सों में तकसीम करना, के का मतलब है कोई भी नंबर। यहां पे हमारे पास दो हिस्सों में डेटा तकसीम हो रहा है।
फिफ्टी फिफ्टी, मतलब एक ऊपर है एक नीचे, ठीक है। अगर मैं इसको पांच हिस्सों में तकसीम करूं, एक दो तीन, एक दो तीन चार, और यहां पे मैं एक हिस्सा खुद ही बना देता हूं। अब ये मैंने पांच हिस्सों में तकसीम किया डेटा, होपफुली पांच, एक दो तीन चार पांच, पांच हिस्सों में, तो ये हो गया five fold cross validation. K fold में के की वैल्यू पांच है, ठीक है। अब इसमें होता क्या है, k-fold cross validation में ये होता है कि आप पहले इस हिस्से को टेस्टिंग के लिए रख लेते हैं, बाकी चारों को ट्रेनिंग के लिए, सही है। मतलब ये कि आपने पांच हिस्से बनाए डेटा के। डी वन मतलब डेटा का पहला हिस्सा, मैं कोई इक्वेशन नहीं लिखने वाला, सिर्फ आपको समझाने के लिए कि डेटा का पहला हिस्सा, डेटा का दूसरा हिस्सा, डेटा का तीसरा हिस्सा, डेटा का चौथा हिस्सा और डेटा का पांचवा हिस्सा। हमने डेटा को पांच हिस्सों में इक्वली डिवाइड कर दिया। ट्रेन test split में हम क्या करते थे, एटी ट्वेंटी की रेशो करते थे, याद है आपको? ये भी cross validation की टेक्निक होती है, एटी ट्वेंटी यानी कि एटी ट्रेनिंग और ट्वेंटी टेस्टिंग। हमने ये किया था ट्रेन test split में, या सेवेंटी थर्टी कर लेते थे। k-fold में क्या होना है, हम डेटा को पांच हिस्सों में तकसीम कर रहे हैं। अब इसमें एक चीज सोचने वाली है, देखने वाली है। हमने एक दफा जब मॉडल रन किया ना, तो हमने इसको रख लिया टेस्टिंग के लिए, बाकी चारों के चारों रख लिए हमने ट्रेनिंग के लिए। इस, इस एक एनालिसिस से, यानी कि टेस्ट वन यानी कि पहला मॉडल की ट्रेनिंग के बाद आपके पास पहला स्कोर आ गया पॉइंट नाइन, ठीक है। अब अगला काम ये होना है कि आप डी टू को रखें टेस्टिंग के लिए, बाकी D one, D three, D four and D five इनको रख लें ट्रेनिंग के लिए, ठीक है। अब क्या होगा, जो टेस्टिंग का आपके पास है ना डेटा, वो डी टू हो गया, यानी कि ये वाला हिस्सा आ गया वो, तो बाकी ये ट्रेनिंग का हो गया। इसका आप सेपरेट स्कोर देख लेते हैं। फिर इसी तरीके से आप पांचों के पांचों को बारी बारी टेस्टिंग में लेके जाते हैं और जो लेफ्ट ओवर चार होते हैं उनको ट्रेनिंग के लिए रखते हैं। तो आपके पास टोटल कितने स्कोर्स आ जाते हैं?
पांच, पांच स्कोर आ जाते हैं ना आपके पास। पांच स्कोर मतलब कैसे कि हमने जब डी वन को बाहर रखा टेस्टिंग के लिए, डी टू से डी फाइव तक हमने रख लिया ट्रेनिंग के लिए, ये एक आ गया स्कोर। दूसरा आ गया point nine eight for example. तीसरा अगर हम इसको रखते हैं टेस्टिंग के लिए तो हमारे पास आ जाता है फॉर एग्जाम्पल पॉइंट सेवन, चौथा करते हैं पॉइंट एट नाइन, पांचवा करते हैं पॉइंट नाइन जीरो। तो ये हमारे पास पांच स्कोर्स आ जाते हैं, ठीक है, जब हम पांच cross validation करते हैं। इन पांचों का फिर एवरेज लिया जाता है जिसको हम मीन बोलते हैं, और वो हमें कोई एवरेज आती है पॉइंट नाइन फाइव। इस तरीके से हम अपने मॉडल को वैल्यूएट करते हैं कि अब इसका एक्यूरेसी स्कोर या प्रिसीजन स्कोर या रिकॉल स्कोर, जो भी आपने स्कोर चेक करना है एज ए मैट्रिक, उसको आप चेक कर लें। तो मैंने यहाँ पे अगर एक्यूरेसी स्कोर रखा है तो मेरे पास पॉइंट नाइन फाइव मीन आ गया पांचों के पांचों का। इसका मतलब क्या हुआ कि जिस, जिस तरह से मर्जी मैं ट्रेन test split करूं, फाइव cross validation के अंदर मेरा जो स्कोर है वो राउंड अबाउट इस वैल्यू के रहता है। इसका मतलब क्या हुआ, अब सोचिएगा और समझिएगा थोड़ा सा। जब एटी ट्वेंटी कर रहे थे, मैंने आपको रैंडम स्टेट फोर्टी टू का कुछ जिक्र किया था स्टार्ट में कि इसका मतलब यह है जो एक दफा ट्वेंटी आ गया वो एक दफा वही रहना है फिर हर दफा, राइट। हम यहाँ पे अगर फोर्टी टू नहीं लिखते तो ये बार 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 आपको मैंने कल करके भी दिखाया था कि मैं जैसे एक्यूरेसी यहाँ से जैसे मैं ट्रेन test split को चेंज करता था एक्यूरेसी चेंज हो रही थी, याद है कल का लेक्चर? वो जो चेंज आ रही थी वो बेसिकली यहाँ पे डेटा शिफ्ट हो रहा था, कभी वो कहीं से अस्सी उठा लेता था, कभी कहीं से बीस उठा लेता था। तो हम उस चीज को मिनिमाइज करने के लिए हम खुद से कहते हैं कि पांच दफा तुम्हें इजाजत है जहां मर्जी से उठा लो based on the this this set, ठीक है। पांच दफा हमने उसको डिवाइड कर दिया, अब हम कहते हैं जिस मर्जी सेट को उठा लो एक दफा। तो ये k-fold cross validation होती है। अगर के की वैल्यू हमारे पास दस होती तो यही चीजें हमारे पास दस नंबर में आती, ठीक है। तो cross validation क्या है, बेसिकली आप अपने डेटा को, अपने मॉडल को चेक करते हैं, आ, कि किस तरीके से वो काम कर रहा है। अब मैं आपको बताता हूं इसमें होता क्या है। बेसिकली cross validation के अंदर, k-fold cross validation के अंदर मैंने cross validation का तरीका ट्रेन test split के अंदर कन्वर्ट करना, train test split, this is one of the things जिसके थ्रू आप क्रॉस वैलिडेट करते हैं अपना मॉडल। दूसरा हमने cross validation की टेक्निक में, आ, हमने पढ़ा k-fold cross validation, राइट, सही हो गया। इसके अलावा भी बड़े मेथड होते हैं, k-fold cross validation हो गई, इसके बाद लीव वन आउट हो गया, मैं आपको बाकी मेथड यहाँ पे बता देता हूँ। फिर आता है हमारे पास leave one out cross validation, तीसरा leave one out cross validation, इसको हम क्या बोलते हैं, लू सीवी, मतलब एम ही और लोगों ने नाम रखे हुए हैं, आप इसको leave one out cross validation कह सकते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, आप leave one crowd, cross validation में ये होता है कि इस टेक्निक के अंदर each data point is used as the validation set exactly once, ठीक है। मतलब ये कि आप ईच डेटा पॉइंट को as a validation set use करते हैं वंस, मतलब ये हर एक डेटा पॉइंट आपके सेट के अंदर एक दफा वैलिडेशन से गुजरेगा, सही है। मतलब क्या है कि जब आप cross validation की टेक्निक लीव वन आउट को यूज करते हैं तो हर डेटा पॉइंट को एक दफा वो सेपरेट करके वैलिडेशन में से गुजारता है कि हाँ भी इसकी वैल्यू क्या आई है। ये कंप्यूटेशनली तो बहुत एक्सपेंसिव है, जाहिर बात है, हर डेटा पॉइंट को इसने एक दफा वैलिडेशन में रख के चेक करना है। इसका मतलब क्या है, अगर आपके पास हजार रोज हैं तो एक दफा इसने पहले को बाहर रख के देखा, फिर दूसरी दफा दूसरे को रख के देखा, तीसरी दफा तीसरे को, हजार पॉइंट्स को इसने हजार दफा साइड पे रख के देखना वैलिडेट करने के लिए। So this is computationally expensive, लेकिन ये आपको अनबाइस्ड रिजल्ट देता है, ठीक है। अनबाइस्ड क्यों देता है? क्योंकि पिछले में हमने क्या किया था, डेटा सेट के सबसेट बना दिए थे पांच, यहाँ पे तो हर डेटा पॉइंट आ रहा है ना, यहाँ पे हो सकता है कुछ डेटा पॉइंट अच्छे हों, कुछ डेटा पॉइंट बुरे हों, ये भी तो हो सकता है ना ये सारे डेटा पॉइंट्स निकम्मे आ जाए हमारे पास और वो पूरे के पूरे मीन को खराब कर दें, ठीक है। सो इस वजह से आपको लीव वन आउट वैलिडेशन के अंदर क्या होता है, आपके पास हर एक डेटा पॉइंट एक दफा जरूर वैलिडेशन में से गुजरता है, ठीक है, और बाकी जो है वो ट्रेनिंग के लिए रहता है। दिस इज कंप्यूटेशनली एक्सपेंसिव, इस वजह से लोग इसको यूज बहुत कम करते हैं। मतलब आपकी वन मिलियन रोज है तो उसका पागल हो जाना है सिर्फ सीवी लगाते हुए। So you have to be careful जब आप ऐसी चीजें यूज करें कि इस पे कितना टाइम लगता है। फिर आता है stratified cross validation. Stratified cross validation क्या होता है, स्ट्रेटिफिकेशन क्या होती है, याद है आपको हमने वो मछलियों वाली एग्जांपल देखी थी, स्ट्रेटा बनाए थे स्टैट के अंदर, स्टार्ट स्टार्ट में। ये तब हम यूज करते हैं stratified cross validation when we have imbalanced data set, imbalance data हो, यानी कि मेरे पास एक वेरिएबल की जो वैल्यूज हैं वो आठ सौ इक्यानवे हैं दूसरे की मेरे पास 702 हैं, इस तरीके से अगर हमारे पास डेटा सेट हो, ठीक है, तो ये क्या करता है, एक स्ट्रेटम निकालता है हर एक जगह से और उसकी बेस पे आपको क्रॉस वैलिडेट करके देता है चीजों को, ठीक है। अब इसमें होता क्या है, इसको अगर अंग्रेजों की जुबान में देखें तो this technique is used when the data is imbalanced, पहले जो बात है, meaning that one class is over represented in the data, over represented in the data, मतलब एक क्लास जो है वो डेटा के अंदर, फॉर एग्जांपल मैं आपको मिसाल देता हूँ, हमारे पास 891 रोज हैं और उनको हमने क्लासिफाई करना है, ठीक है, 891 रोज को मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, और क्लासिफिकेशन के दौरान फॉर एग्जांपल ये टाइटैनिक का डेटा है, सर्वाइव्ड जो हैं इसमें से वो तकरीबन 700 वैल्यूज हैं और नॉट सर्वाइव्ड जो हैं वो बाकी आप लगा लें 191 हैं। समझ आई बात की? तो ये हमारे पास क्या हो रहा है, इम्बैलेंस डेटा सेट है, यानी कि क्लासेस की तादाद बहुत ज्यादा फर्क के साथ आए तो, तो हम क्या करते हैं, तब हम स्ट्रेटिफाइड cross validation यूज करते हैं। बेसिकली ये सिंपली क्या करती है, आपके डिफरेंट, अ, जो cross validation का डेटा सेट है उसको डिवाइड करती है बेस्ड ऑन द ट्रेंड जो आपके पास लेबलिंग का पड़ा हुआ है, क्योंकि ये सुपरवाइज्ड लर्निंग के अंदर यूज हो रहा है तो आपको लेबल्स का पहले से पता होता है, ठीक है। तो इसमें इतना घूमने वाली बात नहीं है, सिंपली आप ये देख लें कि जिस क्लास में जितनी वैल्यूज है उसको उतना वेट है, ठीक है, उसमें से उतने कैंडिडेट आएंगे। मिसाल के तौर पे मैंने एक मिसाल दी थी आपको कि अगर हमने लैपटॉप तकसीम करने हैं पाकिस्तान के अंदर तो कराची, लाहौर और फैसलाबाद में इक्वल अमाउंट में नहीं होंगे। क्यों? कराची की तादाद ज्यादा है, वहां पे ज्यादा जाएंगे, लाहौर की तादाद उससे कम है, वहां पे कम जाएंगे, फैसलाबाद की तादाद और कम है, उसमें और कम जाएंगे। So we need to be careful about the, uh, population in the beginning, ठीक है। पांचवी टाइप cross validation की, that is time series cross validation. Time series cross validation obviously ये टाइम सीरीज के डेटा के लिए यूज होती है, ठीक है, जब हमारे पास टाइम डिपेंडेंट स्ट्रक्चर हो। और ये cross validation हमेशा आपकी जब स्टॉक प्राइस को प्रिडिक्ट करते हैं आप, या आप डॉलर की प्राइस जो स्टॉक प्राइस के अंदर ही आ जाती है तकरीबन, अगर डॉलर यूएस डॉलर की प्राइस देखें जो आज तकरीबन पाँच, ओह, पाँच या छह रुपए और बढ़ गया, ठीक है। आटा कहते हैं 2700 का हो गया, हमें तो खबर ही मिल रही, सारी बात है, जब वहां पे थे तो महंगा लग रहा था, अब यहाँ पे आके और भी महंगा लग रहा है। कहते 2300 से सत्ताईस को का, 2700 का आटे का थैला हो गया। मैं मिडिल क्लास बंदा हूँ, मैं ऐसी मिसालें दे सकता हूँ, मैं ये नहीं कह सकता के एफ सी का बर्गर जो है ना वो 600 का हो गया, मैं 300 का खाया करता था, तो मेरे से वो मिसालें नहीं दे होती, you know. So stock USD price time series का डेटा जब हमारे पास हो गया, then we will use this, so we will use this later on. फिर एक एंड पे हमारे पास ग्रुप cross validation है, मतलब ऊपर वालों में से कोई भी दो तीन मिक्स करके आप यूज कर लें, ठीक है, और क्लस्टर्ड इन सम वे, ठीक है। अब एक चीज तो इसमें यह आ जाती है ग्रुप क्लासिफिकेशन के अंदर, आप जब आपका डेटा ग्रुप्ड हो या क्लस्टर हो किसी तरीके से, फॉर एग्जांपल आप अगर क्लस्टर्स बनाएं अपने डेटा के, तो दो से तीन मेजर क्लस्टर अगर बन रहे हैं, जो हम देखने वाले हैं हमारे दो तीन एल्गोरिथम जो कल या परसों को आएंगे उसके अंदर, तो तब हम ग्रुप cross validation यूज करते हैं। आपने परेशान नहीं होना। Train test split is the most widely used method, पहली चीज जुगाड़, train test split is the most widely used method. Second most widely used method is k-fold cross validation. सही है। अब दोनों में फर्क देखते हैं। ट्रेन टेस्ट स्प्लिट मेथड जो है वर्सेस के फोल्ड, ये कहां पे कब कैसे और क्यों यूज होना है, सीवी। ठीक है। अब इन दोनों का कहां पे यूज होना है, कैसे यूज होना है, उसके लिए मैं साथ में आपको एग्जांपल भी दिखाता हूं और आपको इन दोनों का फर्क भी दिखाता हूं। थक तो नहीं गए ना आप लोग, क्योंकि आज का जो टॉपिक है ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इस वजह से मैं जरा इस पर टाइम लगा रहा हूँ। एक भाई पूछ रहे हैं इसको सीवी क्यों कहते हैं, क्योंकि ये अपना इंट्रोडक्शन करवा रही होती है cross validation. नहीं, cross validation CV cross validation इसका मुखफ़्फ़ है, ठीक है, जिसको हम एब्रीविएशन बोलते हैं। ये मैंने पूरी एक नोटबुक तैयार की है, तो ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਿਖਣ ਦੀ ਲੋੜ नहीं है, यू नो कि सारी बात है, आपके लिए हम बैठे हैं यहाँ पे, तो आपने क्यों काम करना है। अच्छा जी, cross validation मैंने आपको बता दी कि स्प्लिटिंग डेटा करते हैं हम दो चीजों के अंदर, ट्रेन और टेस्ट में, and training set is used to train the model while the test set is used to evaluate the model performance. ठीक है, ये आपको पता है, मतलब मैं रिपीट इस वजह से करवाता हूँ चीजों को ताकि आपको दोहराई जाए। तो जब भी आप डेटा को ट्रेन और टेस्ट में स्प्लिट करते हैं, that is actually you are trying to evaluate the model. और ये स्टैटिस्टिकल टेक्निक है, बेसिकली machine learning में यूज होती है, ठीक है, to evaluate how well the model is able to generalize the new data. मैंने आपको बोला कि मॉडल ट्रेन कैसा है, मॉडल ट्रेन अच्छा होगा तो जनरलाइज है, यानी कि न्यू डेटा को अप्रोप्रिएट फिट करके आगे लेके जाएगा, under fitting and over fitting नहीं करेगा, जो मैंने आपको कल परसों बताया, ठीक है। इस वजह से हम क्रॉस वैलिडेट करते हैं चीजों को। In a prediction problem, a model is usually given a data set of known data, यानी कि हमारे पास बेसिकली नॉन डेटा होता है सुपरवाइज लर्निंग के अंदर, ठीक है, जिसको ट्रेनिंग और टेस्टिंग डेटा के अंदर हम कन्वर्ट कर सकते हैं। ओके, अब the basic idea is to divide the available data into two parts, train and test. अब वो कैसे करना है, जैसे मैंने आपको बताया ट्रेन टेस्ट स्प्लिट के अंदर करना है, तो वही हम यहाँ पे कर रहे हैं, कोई इतनी बड़ी साइंस नहीं हम खेल रहे। अच्छा भाई, K-fold cross validation मैंने आपको स्टार्ट में बताया, इसके अंदर आप क्या करते हैं, नंबर ऑफ जो डेटा सेट्स के सब सेट हैं उसको आप कर लेते हैं और उनको रिपीटेड टाइम प्रोसेस के साथ आप एक को छोड़ के दूसरे को यूज करते हैं, दूसरे को छोड़ के तीसरे को, तीसरे को छोड़ के चौथे को टेस्ट में यूज करते हैं। समरी ये है कि cross validation बहुत पावरफुल टेक्निक है to evaluate the model performance, कि आपने मॉडल कितना अच्छा ट्रेन किया है, लोग इसी से अंदाजा लगा लेते हैं, ठीक है। And this that can also ensure that our model can accurately, reliable and generalize the new data, यानी कि क्रेडिबिलिटी चेक होती है इससे मॉडल की, ठीक है। अब टाइप्स मैंने आपको बता दी हैं, लीव वन आउट और बाकी सारी चीजें। ये अब लगता कैसे है, सिंपली गाशियन नाइफ बेस पे मैं आपको लगा के दिखाता हूँ, जो कल हमने मॉडल पढ़ा था। आयरिस का डेटा सेट लिया हमने, cross validation स्कोर मैंने यहाँ पे डायरेक्टली लिख लिया, ठीक है। कैसे इंपोर्ट किया आपने, S K learn dot model selection से cross validation स्कोर आपने इंपोर्ट कर लेना है, राइट। देन हम क्या करेंगे, हमारे पास नाइव बेस आ गया, मैंने आयरिस के data from S K learn import किया है, सो दैट मींस कि इसके अंदर टारगेट और हमारे पास डेटा मौजूद है, यानी कि एक्स एंड वाई इसके अंदर ही पहले से बना हुआ है, जो मैंने कल परसों आपको बात बताई थी। And then we use N B is equal to Gaussian naive Bayes, यानी टू क्रिएट द मॉडल। फिर हमने क्या किया है, हमने स्कोर्स इक्वल टू रख लिए cross validation स्कोर, यानी कि ये वाला स्कोर, एंड देन एनबी आ गया इसके अंदर, यानी कि अपना मॉडल, मॉडल लगाना है हमने, ये पहले मैंने बता दिया। अब इसको मैं तोड़ के आपको बता रहा हूं कि स्कोर्स कैसे देखने हैं। हमने देखने हैं cross validation scores, NB यानी कि गॉसियन नाइव बेस लगाया, ये हमारा है एक्स, ये हमारा है वाई, ठीक है। cross validation मैंने चार हिस्सों में तकसीम किया डेटा को, कितने हिस्सों में, फोर, और मैंने स्कोरिंग की कि मुझे एक्यूरेसी स्कोर दो इसका, राइट। ये अब इसमें कितनी चीजें आ गई, मॉडल तो हम पहले भी लगाते थे यहाँ पे, हमने साथ में सीवी यानी कि cross validation कितनी दफा करनी है, नंबर क्या है उसका, एंड देन स्कोरिंग दे दी। इससे क्या हुआ, हमारे पास अगर स्कोर्स को प्रिंट किया जाए तो चार स्कोर्स हमारे पास आ जाते हैं, एक, दो, तीन और चार, ये चार स्कोर आ गए। एंड देन हमारे पास एक मीन स्कोर आ जाता है, ठीक है, क्योंकि हम स्कोर्स का जब मीन लेते हैं यहाँ पे, इससे मीन स्कोर आ जाएगा। जो मैंने आपको बात समझाई वो कोडिंग के थ्रू इस तरीके से आप कर सकते हैं, राइट। अब मैं इसी चीज को यहाँ पे रन किया था पहले, तो मेरे पास ये कुछ हो रहा है point nine four, point nine four seven, point nine one, eight nine and one. इसका मतलब क्या हुआ कि ये थोड़ी वेरिएबल मेरे पास वैल्यूज आ रही हैं cross validation की।
ठीक हो गया। अब आगे यहाँ पे अगर मैं इसकी वैल्यू सेवन करता हूं, आप देखिए one two three four five six seven, ये मेरे पास सात हिस्सों में तकसीम होकर डेटा आ गया और एक्यूरेसी किसी की ज्यादा है किसी की कम हो रही है, ठीक है, लेकिन मीन हमारे पास नाइन्टी फाइव ही है। अगर मैं इसको फोर करता हूँ, फोर कर लिया था, फाइव करता हूँ, तो हमारे पास नाइन्टी फाइव ही आ रही है और यहाँ पे चेक करें ये चेंज हो रही है। अगर ये एक मिनिमम टू मैक्सिमम रेंज इसकी कोई बहुत ज्यादा फर्क में नहीं है तो आपका मॉडल अच्छा है, आपका मॉडल सही ट्रेन है। अगर यहाँ पे मसला ये हो कि ये पॉइंट नाइन है और यहाँ पे आ रही है पॉइंट सिक्स सेवन, तो इसका मतलब क्या है कि आपका मॉडल जनरलाइज नहीं कर पा रहा न्यू डेटा को, सही है। अब ये जो हम चीज देख रहे हैं ये बेसिकली आपके एक आपको, आपको एक बात बताता हूं। अगर मैं यहाँ पे प्रिंट करूं standard deviation as well, standard deviation, अब चेक कीजिएगा, अब आपको कुछ समझ आई है मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन की जो पहले हम बात किया करते थे। देख लें स्टैट हर जगह पे है, इस वजह से मैंने आपको स्टार्ट में ये सारी चीजें समझाई थी। मीन हमारे पास आ रहा है पॉइंट नाइन फाइव, स्टैंडर्ड डेविएशन हमारे पास आ रही है पॉइंट जीरो टू सिक्स, इसको हम पॉइंट थ्री कह सकते हैं, पॉइंट जीरो थ्री, ठीक है। इसका मतलब है प्लस माइनस पॉइंट जीरो थ्री, तो आपकी एक्यूरेसी इस रेंज के इर्द गिर्द रहेगी, देयर आर चांसेस, ninety five percent chances, ठीक है। एक तो चीज ये होगी। अगली चीज, कितने cross validation के अंदर कन्वर्ट करना है, how to find CV value, that's another question. और अगर मैं यहां पे पंद्रह लिख देता हूं, रही तो फिर भी ये पॉइंट नाइन फाइव, लेकिन ये पॉइंट जीरो सिक्स होगी, मतलब कोई इतना खास फर्क नहीं पड़ रहा स्टैंडर्ड डेविएशन में और बाकी चीजों में। अगर मैं इसको पच्चीस कर देता हूं, अब चेक करें नाइन फाइव ही है जी, लेकिन यहां पे चेंज आ रही है, ठीक है, मतलब प्लस माइनस कम आज ज्यादा होती जा रही है। अब एक बात यहां पे समझ लीजिएगा कि यूजुअली आप cross validation का जो नंबर है ना वो काउंट करते हैं। कैसे काउंट करते हैं, और सॉरी वो फाइंड करते हैं। वो कैसे फाइंड करते हैं, वो ग्रिड सर्च सीवी के थ्रू। आप एक से लेके एक से लेके कोई तीस चालीस पचास तक नंबर दे देंगे रेंज में, नमपाई की रेंज में, and then you will ask that model grid search CV के बताओ भाई कितनी वाली सीवी बेस्ट परफॉर्म की है, ठीक है।
तो आप उस तरीके से उसको परफॉर्मेंस में लेके आ सकते हैं। ग्रिड सर्च सीवी का टॉपिक अभी नहीं मैं आपको बता रहा, just giving you an idea कि you can actually find out the best cross validation number. अब जैसे मैं मैनुअली कर रहा हूँ ना, पांच अच्छा है, चार अच्छा है, तीन अच्छा है, छह अच्छा है, based on the accuracy score and standard deviation. आप इसी चीज को कोड के थ्रू भी कर सकते हैं। Just to give you an example कि ये मैंने पांच लिखा यहाँ पे, तो इसकी मेरे पास ये वैल्यू आई, तो एक रेंज में बता के कह सकता हूँ कि मुझे best score plus less standard deviation वाली चीज दे दो, ठीक है। Then we will find out this thing. एक क्वेश्चन है, इसको एक्स वाई में खुद भी कन्वर्ट कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। मैं am just giving an example कि आप अगर किया कराया डेटा लेना है ना, तो यहाँ पे पड़ा होता है साइकिट लर्न में, एक्स वाई बनाने की आपको जरूरत नहीं है, just giving you that example. अब फर्क की तरफ देखते हैं कि k-fold cross validation में ट्रेन टेस्ट स्प्लिट में क्या फर्क है। अब इन दोनों में जो मेजर फर्क है ना, वो ये है कि डेटा यूज कब करना है। In k-fold cross validation the data is split into k equal parts और फोल्ड्स। इक्वल पार्ट्स होने हैं सारे के सारे, point to be noted. K fold में इक्वल पार्ट्स होंगे और ट्रेन टेस्ट स्प्लिट में क्या होता है, अनइक्वल, मोस्टली 80-20, 70-30, 75-25। समझ रहे हैं बात को? सो यू नो कि हम मेजर पोर्शन रखते हैं ट्रेनिंग के लिए, लेस पोर्शन रखते हैं अपने पास दूसरी चीजों के लिए, और उसमें सिर्फ दो पार्ट होते हैं, इसमें ज्यादा होते हैं। So the model is trained on k minus one of the fold and validated on the remaining fold, ठीक है। के माइनस वन का मतलब यह है कि टोटल में से एक निकाल के, जो मैंने आपको बताया पांच है तो एक को हम टेस्टिंग के लिए रख लेंगे, चार को ट्रेनिंग के लिए। के माइनस वन का ये मतलब है। कोई मैथ मुश्किल तो नहीं लग रहा ना, क्योंकि कॉन्सेप्ट हमें समझ आ गया। अब आगे चलते हैं। This process is repeated k times, मतलब ये अगर पांच को वैलिडेशन है तो पांच ही दफा इसको रिपीट किया जाएगा। तो वो जो लिखा होता है ना के टाइम्स हमने कर लिया, के टाइम्स क्या, अभी के क्या है, तो इसको समझाने के लिए कि ये वैलिडेशन का आपका cross validation का नंबर है। With each fold being use once, एक दफा यूज होना है हर एक फोल्ड ने। अब in contrast the train test split divides the data into two parts, a training set and a testing set, ठीक है। इसमें ट्रेनिंग टेस्टिंग का कॉन्सेप्ट नहीं है, सारे के सारे ट्रेनिंग में आएंगे, सारे के सारे टेस्टिंग में आएंगे एक एक दफा। लेकिन ट्रेन टेस्ट स्प्लिट में हम बाकायदा डिवाइड करते हैं, typically with the ratio of 70-30 और 80-20। The model is trained on the training set and evaluated on the testing set. So we actually define कि ये ट्रेनिंग है, ये टेस्टिंग है। दोनों में फर्क समझ आ गया आपको? कभी जिंदगी में अगर आपसे क्वेश्चन होता है k-fold cross validation का या cross validation क्या होती है, तो आप आंसर कर सकेंगे ना इंटरव्यूज वगैरह के अंदर। जितनी देर से आप लोग सर हिला रहे हैं ना, अल्लाह ही खैर करे, कोई मसला नहीं है। मैं तो पढ़ा देता है, मैं तो कहते ना फर्जों अदा, और कोशिश भी अच्छी कर रहा हूँ, मतलब ये नहीं है कि मैं सर से उतार रहा हूँ, बाकी आपकी मर्जी है। यकीन माने मेरा कोई हाथ नहीं है जो कुछ चल रहा है ना।
अल्लाह ताला खैर करे। अच्छा जी, डेटा यूजेज का पता चल गया आपको। अभी मैं आ रहा हूं कि कौन सा कब यूज करना है, फिर हम चलेंगे कि कौन सा एक्यूरेट है, ठीक है। जस्ट स्टे विद मी। अगर जिन लोगों के कैमरे ऑन कर सकते हैं आप, आप तो कर लो ना, तुसी भी इंटरनेट दी विच के जी पाकिस्तान च इंटरनेट नहीं सही चल रहा, तुसी भी नाल रले हुए हो। मुझे पता है जिनका अच्छा चल रहा है नेट, प्लीज आप तो ऑन करें ना अपने कैमरे। जाहिर बात है मैं दीवार को पढ़ाना हो तो मैं फिर रिकॉर्डिंग करके भेज दूं। सो डेटा साइज, डेटा यूजेज हमें पता चल गया, अब डेटा साइज की बात करते हैं। K fold cross validation is often used when the data set is relatively small, मतलब छोटे डेटा सेट के लिए। वजह बताऊं आपको, सुनिएगा। मेरे पास डेटा है सौ रोज का फॉर एग्जांपल, या हजार या दस हजार रोज का। इजी है कि मैं उसके पांच छह चंक्स बना लूं, ऐसे ही है। पांच पे डिवाइड करूंगा तो मेरे पास दो दो हजार के आ जाएंगे रोज, ऐसे ही है। वो इजी है। अगर वन मिलियन का डेटा है उसको मैं छह हिस्सों में पहले तकसीम करूं, पहले तो कंप्यूटर ने उसको तकसीम करने में लगे रहना है बाइसनेस को रिमूव करने के लिए, फिर उसको मैंने कहना है कि अच्छा तकसीम कर लिया, अब अकेले अकेले को पकड़ पकड़ के टेस्ट भी करो, वो फिर एक्स्ट्रा टाइम। तो यूजुअली क्या होता है, एक तो यहाँ पे रिलेटिवली स्मॉल डेटा सेट पे अच्छा काम करता है और बेटर यूज हमें देता है अवेलेबल डेटा का, ठीक है। जितना भी डेटा है सारा यूज में आ जाता है उसमें, सही हो गया। In contrast, train test split is typically used when the data set is larger, as it is faster to implement and may be sufficient for evaluating the model. Maybe means आपकी जरूरत पूरी करेगा, but if you do k-fold cross validation, ये थोड़ा टाइम लेगी। खास तौर पे जो गूगल का डेटा सेट आपको दिया था ना, आप अगर उस पर लगाते हैं, uh, train test split, it will work like, like this, मतलब थोड़ा सा टाइम लेगी। लेकिन k-fold cross validation अगर आप तुसी नंबर ही चौबीस करते हैं ना ओदे, so it will take ages. तो तीन चार पांच से स्टार्ट करना है। और ऊपर से अगर ग्रिड सर्च से भी मैं आपने कह दिया मेरे को कंप्यूटर है, मैंने लंच करना है बैठ के या डिनर करना है, इसको लगाओ मशीन लर्निंग ट्रेन करने में। अभी वो दौर आने लगा है पाँच छह दिनों के अंदर, आपको बाकायदा टास्क ऐसे मिलेंगे कि लगा के सो जाए, सुबह तक ट्रेन हो जाएगा मॉडल, बाद में पता लगे शिफ्ट एंटर ही नहीं दबाया। So we will see that, और इंशाल्लाह इस चीज को हम देखेंगे यहाँ पे। समझ आ गई है कि स्मॉल डेटा के लिए के फोल्ड, बड़े डेटा के लिए train test split usually use होता है। यूजुअली बात कर रहा हूँ, अपने ओपिनियंस आप डिफरेंट कर सकते हैं। परफॉर्मेंस किसकी अच्छी है? हाँ जी, जो आपका क्वेश्चन आया था। K-fold cross validation provides a more accurate estimate of the model performance. एक पॉइंट इसका हो गया। As it evaluates its performance on multiple independent subset of the data. साथ में दलील भी आ रही है, हमें मुंह चक के उन्हें कह नहीं देता कि के फोल्ड अच्छा है। दलील ये है कि वो बार बार सबसेट्स को चेक कर रहा है, तो जो इसकी बात कही हुई है वो ज्यादा अच्छी है। अदरवाइज आपका अगर डेटा ट्रेन टेस्ट स्प्लिट में एक दफा ही स्प्लिट हो गया तो जाहिर बात है it's less accurate than this one. वो जिनका क्वेश्चन था कि कौन सा बेस्ट है, दलील के साथ जवाब आपके सामने हाजिर है। बाकी डिपेंड करता है कि आपका डेटा कितना बड़ा है या कितना छोटा है। अब लोग कहते हैं कि स्मॉल डेटा क्या होता है और बिग डेटा क्या होता है, इसमें बड़ा तजाद है। रिसर्चर्स कहते हैं कि जी जिस डेटा के अंदर सौ से ज्यादा रोज हैं एक वेरिएबल की, रेप्लिकेट जिसे बोलते हैं, that is really big data set उनके लिए, रिसर्चर्स के लिए फील्ड टू फील्ड डिपेंड करता है। जिनके पास सेंसर्स का डेटा कलेक्ट होता है वो कहते हैं ये तो कुछ भी नहीं है, ये तो सौ सेकंड में खत्म हो जाना है। टाइम सीरीज वाले कहते हैं कि हमारे लिए बिग डेटा वो है जो कम से कम एक से एक साल से ऊपर का हो और हर मिनट, पांच मिनट, तीन मिनट, चार मिनट का डेटा हो। तो ये हर फील्ड के अंदर डिपेंड करता है कि कौन सा डेटा छोटा है कौन सा बड़ा है। स्मॉल डेटा और बिग डेटा में एग्जांपल आपने अगर लेनी है तो मैं सिंपली ये कहूंगा कि जो थाउजेंड्स में डेटा है ना, that is still considered small data set. जो मिलियंस या बिलियंस में डेटा है ना, that is considered big data set in the field of IT. और ये आपकी डायमेंशन पे डिपेंड करता है डेटा आपका छोटा है कि बड़ा। अब एक दो रोज, दो कॉलम है आपके और दो मिलियन रोज हैं, दो मिलियन मल्टीप्लाइड बाय दो, इट्स फोर मिलियन। अगर वही चौबीस कॉलम हुए ना दो मिलियन के साथ, अड़तालीस मिलियन का डेटा हो जाना वो। तो सिर्फ रोज नहीं देखनी, you have to find out the dimensions, जरबें दे के। जरब का तो पता ना क्या होता है, गुड हो गया। परफॉर्मेंस एस्टिमेट का आपको पता चल गया। ये वो क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं, वो पॉइंट्स लिखे हुए हैं जो, अ, आपसे पूछे जा सकते हैं, क्योंकि जाहिर बात है लोगों का काम है पूछना। कंप्यूटेशन टाइम, हाँ जी आप बता सकते हैं आंखें बंद करके किसका कंप्यूटेशन टाइम ज्यादा है। मैंने अभी आपको बताया, स्टार्ट बात ही हमने इससे की थी, के फोल्ड का कंप्यूटेशनल टाइम ज्यादा होगा। इसका मतलब क्या हो गया, आपका कंप्यूटर आप देख के अंदाजा कर सकते हैं कि ट्रेन टेस्ट स्प्लिट लगाना है कि k-fold लगाना है। और इसमें कोई हद तक नहीं है कि मेरा कंप्यूटर, अगर मैं जब स्टार्ट किया था मेरे पास बहुत थक्कड़ पीसी था, आपकी सोच होनी है, और मैं बिलीवर भी था कि क्या करना है, अच्छा पीसी बस ठीक है जो है। आप यकीन माने जिस दिन नया पीसी लिया था, आफ्टर दैट जो भी बंदा पूछता ना पीसी लूं, मैं कहता हूँ भाई कल नहीं आज ही लो। रीजन क्या है कि यार एक फील्ड में आप घुसे हुए हैं और पीसी नहीं है अच्छा तो डजेंट वर्क, ठीक है। अब आपको एक ओवरऑल समरी भी देता हूं इसकी। ओवरऑल समरी ये कहती है कि k-fold cross validation is more robust and accurate technique for evaluating the performance of a machine learning model. आपके सवाल का जवाब, especially when the data set is relatively small. मतलब ये कि दोनों में अच्छा काम करेगी लेकिन छोटे डेटा सेट पे और भी अच्छा करेगी k-fold cross validation का। समझ आई बात की? ये नहीं है कि बिल्कुल गंदा करेगी, और भी अच्छा करेगी। Means Train test split is faster and simpler technique that can be used when the data set is larger and quick estimate of the model's performance is needed. सही है, जब आपने फौरन फौरन अपना जवाब देना हो। लो जनाब, ये थी एक एग्जांपल। यहां पे अब आपको एक और cross validation की एग्जांपल मैं दिखाता हूं, गॉसियन नाइव बेस के थ्रू ही। सेम वही काम हम कर रहे हैं, एक्स और वाई में डिवाइड किया।
और एक्स और वाई के अंदर डिवाइड करने के बाद हमने यहाँ पे वही काम किया है, scores is equal to this one, और यूजुअली ऑन डिफॉल्ट सेटिंग ये एक्यूरेसी स्कोर ही आपको देता है, ठीक है। Otherwise you can also write down here कि scoring is equal to accuracy, तो ये एक्यूरेसी स्कोर ही बाय द वे वैसे भी दे रहा होता है, तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पे 15 लगाया cross validation, मेरे पास मीन स्कोर की cross validation 0.54 आई, मैं यहाँ पे 5 लगाता हूँ, 0.57 हो गई एक्यूरेसी। तो ये रेंज थोड़ी सी डिफ्रेंशिएट करती है जब आप ज्यादा cross validation की तरफ जाते हैं। एंड आई वुड रिकमेंड कि आप हमेशा स्टैंडर्ड डेविएशन जरूर निकालें इसकी, क्योंकि ये आपको एक अच्छा आइडिया दे सकती है कि आपका स्कोर डेटा कहाँ पे है, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। अब प्लॉट कैसे करना है इसको, जाहिर बात है आपने ये भी तो देखना है कि कहाँ पे कौन सी जगह पे अच्छा आ रहा है प्लॉट। ये 0.5 है, 0.55, 0.59, 65 एंड 54। आपके पास अगर एक ऐसे प्लॉट बन जाए जो आपको बताए कि कहाँ पे आपके पास एक्यूरेसी ज्यादा आ रही है किस फोल्ड के ऊपर, तो आपको अंदाजा नहीं हो जाएगा कितने फोल्ड हमने लेने हैं। क्या ख्याल है? उसी को प्लॉट करने के लिए सिंपली आप वही सारा कुछ लगाते हैं, यहाँ तक सेम फॉर्मूला है। प्लॉट करने के लिए आप सिंपली जो प्लॉट की रेंज बनाते हैं, स्कोर्स को आप सिंपली प्लॉट कर देते हैं, ठीक है, और एट दी एंड आपके पास कुछ इस तरीके से प्लॉट आ जाता है। ये वही स्कैटर प्लॉट है बेसिकली, एक्स और वाई को मैंने यहाँ पे पॉइंट्स दिए हुए हैं, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हाईएस्ट एक्यूरेसी आपके पास 2 फोल्ड cross validation की और 7 की भी उतनी है, ठीक है। ये कोड आपको मिल जाएगा, डोंट वरी। और ये मैं इस पे ज्यादा टाइम इस वजह से नहीं लगा रहा, ये हमने अच्छा खासा इस पे काम किया है, and it was part of your training as well कि आप बेसिक तरीके से इसको, अ, चेक करें कि कहाँ पे कौन सी चेंज है। आप यहाँ पे अगर कोई चेंज करते हैं ना, सीवी को अगर मैं 8 करता हूँ, then you have to write down the range here, और आपको उस तरीके से यहाँ पे फिर प्लॉट मिलेगा। अदरवाइज अगर आप इसको नहीं चेंज करेंगे तो आपका प्लॉट चेंज नहीं होगा। तो यहाँ पे आपके पास ये वैलिडेशन आ गई। ये थी जी cross validation की टेक्निक्स जो अभी आपके सामने मैंने, अ, पेश की हैं। अब आगे चलते हैं हम अगले एल्गोरिथम की तरफ, और उससे पहले एक छोटा सा आपको टास्क, टास्क ये है, अभी तक हमने जितने एल्गोरिथम पढ़े हैं उनकी जो लिस्ट है वो जरा चैट में मुझे भेजिएगा।